अंडा मसाला बनाने के लिए हम कुछ सूखी मिर्चियां लेंगे जिनके हम बीजे इस तरह से निकाल देंगे मैंने इसी तरह की मिर्चियां 20 मिनिट से पानी में सोक करके रखी हुई है और अब मैं इन मिर्चियों को पानी के साथ ही मिक्सी के जार में डालूँगी इसके साथ ही मैं इसमें आधा इंच अद्रक्का टुकडा और छैसे साथ लहसं की कलियां डालूँगी और अब मैं इनको अच्छे से पीस लूँगी यह पिसा हुआ मसाला तयार है मैं इसको अलग रखूँगी और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने चार उबले और छेले हुए अंडे लिये हुए हैं अब मैं एक टूद्पिक की साहता से इनमें छेट कर लूँगी जिससे कि यह तलते समय तेल ना उच्छा ले और अब हम इनको फ्राइ करेंगे फ्राइ करने के लिए मैंने एक पैन को मीडियम हीट पे गरम किया हुआ है और अब मैं इसमें थोड़ा सा तेल डालूँगी और अब हम इसमें उबले हुए अंडे रखेंगे अब इनको कई बार पलटते हुए सेकेंगे जब तक ये सुनहरे ब्राउन कलर के ना हो जाए आप देख सकते हैं कि अंडे ब्राउन हो चुके हैं मैं इनको बाउल में अलग से निकाल लूँगी और अब इसी पैन में मैं करीब चार बड़े चमच तेल के डालूँगी इसके साथ ही मैं एक छोटा चमच जीरे का डालूँगी और कुछ सेकेंड के लिए जीरे को भून लूँगी अब मैं इसमें तीन चौताई कप कसा हुआ प्यास का डालूँगी और उसको अच्छे से मिलाऊंगी इसके साथ ही हम इसमें नमक डालेंगे और हम इस प्यास को करीब 10 से 12 मिनिट तक भूनेंगे कि जब तक यह भूरी ना हो जाए और अच्छे से तेल ना छोड़ दे अब आप देख सकते हैं कि प्यास का रंग बदल चुका है और इसने तेल भी छोड़ दिया है अब हम इसमें अपना चिली और गालिक पेज डालेंगे जो कि हमने पहले बनाया था और हम इसको अच्छे से मिलाएंगे और कुछ तेर के लिए भूनेंगे अब आप देख सकते हैं कि प्याज अद्रत लहसं का मसाला भूनके तयार है अब हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे तो सबसे पहले मैं इसमें आदा छोटा चमप्च हल्दी पाउडर का डालूँगी इसके साथ ही इसमें आदा छोटा चमच लालमच पाउडर और देड़ छोटा चमच धनिया पाउडर का डालेंगे और अब हम इन सबको अच्छे से मिलाते हुए कुछ सेकिंद्स के लिए भून लेंगे अब हम इसमें एक कप कसा हुआ टमाटर का डालेंगे और इसको अच्छे से बिलाएंगे और अब हम इसको ढगेंगे और स्टोफ की आच को दीडे करेंगे और आच से 10 मिनिट तक के लिए इस टमाटर को भुनने देंगे पीच पीच में हम ग्रेवी को चलाएंगे जिससे कि ये नीचे ना लगे और जलना जाए अब करीब 8 मिनिट हो चुके हैं अब हम इसको खुले में थोड़ी देर पकाएंगे और इसको तेल छोड़ने तक भूनेंगे अब देख सकते हैं कि ग्रेवी भुनकर तयार है अब हम इसमें उबले हुए अंडे डालेंगे और उनको ग्रेवी के साथ अच्छे से मिलाएंगे अब हम इसमें बहुत थोड़ा सा पानी डालेंगे जिसे की मसाला जलना जाए और अंडे को ग्रेवी में कुछ देर के लिए और भूनेंगे अब हम इसमें करीब एक कप या फिर आपको जितनी ग्रेवी रखनी हो उतना पानी डालेंगे और अंडो और ग्रेवी को अच्छे से मिलाएंगे और हम इसको कुछ देर के लिए ढखकर पकने देंगे कुछ समय में ही ग्रेवी उबलने लगेगी अब हम इसकी आज बन कर देंगे अंडा मसाला या एक करी बनकर तयार है यह एक करी चावल या रोटी के साथ बहुत अच्छी लगती है आप जरूर बनाएगा और आशा करते हूं यह करी आपको बहुत पसंदा